हेलो गाइस, अगर आप OYO Rooms पहली बार जाना चाहते हो और आपको कोई भी बेसिक नॉलेज नहीं है ओयो के बारे में, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपको हर एक बेसिक जानकारी ओयो के बारे में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहला सवाल, कौन बुक कर सकता है OYO Rooms को? हर एक पर्सन जिसकी एज 18 प्लस हो वो ओयो बुक कर सकता है। अगर आप अपनी गर्लफ्रेंड के साथ OYO Rooms जाना चाहते हैं तो आप सबसे पहले अपने अपने मोबाइल में ओयो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर से। जैसे ही आप ओयो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, उसके बाद उसमें आप Couples फ्रेंडली होटल्स को सर्च करें। मतलब रजिस्टर करने के बाद आप Couples फ्रेंडली होटल ही सर्च करें और जो होटल्स Couples फ्रेंडली में रजिस्टर्ड हैं तो वही होटल्स आपके सामने शो करेंगे। उसके बाद आप कोई भी होटल्स बुक कर सकते हैं। हमारा अगला सवाल, क्या एज रिक्वायरमेंट होती है? तो हमारी, मैंने जैसा कि पहले ही बता दिया है कि 18 प्लस आप और आपके पार्टनर होना कंपलसरी है। अब आते हैं हम डॉक्यूमेंट्स की तरफ। अगर आप OYO Rooms जा रहे हैं तो आपके पास इन तीन में से कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स होगा तो आप ओयो में आराम से रह सकते हैं। या तो आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, या फिर वोटर आईडी कार्ड, या फिर ड्राइविंग लाइसेंस भी होगा तो आपका काम चल सकता है। बस ध्यान रखें कि पैन कार्ड वहाँ पे वैलिड नहीं माना जाता है, क्योंकि पैन कार्ड में आपका एड्रेस मेंशन नहीं होता है। और जब भी आप होटल बुक करें तो ऐसे भी आप जब होटल बुक करोगे तो उसके पहले आपके सामने होटल्स का पूरा पिक्चर और वहाँ का इन्वायरमेंट का पिक शो करना स्टार्ट हो जाता है आपके ऐप पर ही, जिससे कि आप देख सकते हो कि आप जो रूम जा रहे हो वो किस प्रकार का है, वहाँ का इन्वायरमेंट किस प्रकार का है, वहाँ आपको क्या-क्या फैसिलिटी मिलेगी, ये सब मेंशन होता है आप जब रूम बुक करोगे तो उसी में। आप जैसे ही रूम बुक कर लोगे तो आपके ईमेल आईडी पर और आपके व्हाट्सएप पर एक मैसेज आएगा और ये कंफर्मेशन मैसेज होता है कि आपने रूम बुक कर लिया है। उसमें आपका टाइमिंग और एड्रेस लिखा होगा उस ओयो का जहाँ पर आपने बुक किया है। ये इतना करने के बाद अब आप OYO Rooms जा सकते हो। हमारा अगला सवाल है, क्या OYO Rooms सेफ़ है? तो गवर्नमेंट OYO Rooms की बात की जाए तो OYO Rooms बिल्कुल सेफ़ होती है।
बस जब भी आप ओयो बुक करें तो आप एक अच्छी रेट का रूम ही बुक करें। सस्ता रूम के चक्कर में आप कुछ कंप्रोमाइज़ ज़्यादा ना कर लें, क्योंकि कभी-कभी थोड़े पैसे आपको काफ़ी भारी नुकसान देकर जाते हैं। इसलिए हज़ार के ऊपर का जो ओयो रूम हो वही आप बुक करें, जिससे कि आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। और हमारा आखिरी और सबसे लास्ट क्वेश्चन है कि क्या OYO Rooms में पुलिस की रेड पड़ सकती है? तो OYO Rooms में पुलिस की रेड बिल्कुल नहीं पड़ती है। अगर किसी ओयो में पुलिस की रेड पड़ी है तो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा कि वो किस कारण से पड़ी होगी। और हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें।